नमस्ते, मैं doctor Suresh, teacher education simplified channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में गूगल क्रोम के Google Drive extension का किस तरह से उपयोग किया जाता है यह मैं दिखाने वाला हूँ। वैसे मैंने गूगल क्रोम के अलग-अलग एक्सटेंशन पर अलग-अलग वीडियो बनाए हैं, आप ये मेरे यूट्यूब चैनल में देख सकते हैं। आज मैं दिखाऊंगा Google Drive extension के क्या फ़ायदे होते हैं। पहले मैं डेमोन्स्ट्रेशन देता हूँ कि इसके फ़ायदे क्या है, उसके बाद ये दिखाऊंगा कि किस तरह से एक्सटेंशन को लाया जाता है। खासकर एजुकेशन में टीचर्स के लिए ये बहुत फ़ायदे की बात है, या फिर सभी के लिए है वैसे भी देखा जाए तो, लेकिन मैं टीचर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से दिखाने वाला हूँ। जैसे मैं ये हॉट डेजर्ट रीजन के बारे में कुछ जानना चाहता हूँ। अब मुझे मान लीजिए ये लिंक पसंद आ गई है, ये मैं चाहता हूँ कि ये मैं सेव करके रखूँ, तो मुझे किस तरह से करना चाहिए? तो ये मैं चाहता हूँ कि Google Drive में ये सेव हो जाए, तो इसके लिए सिर्फ मुझे राइट क्लिक करना है और save to save link to Google Drive, इस तरह से यहाँ आ जाएगा। यहाँ पे ये लिंक क्यों आएगी? क्योंकि यहाँ पर मैंने उसका एक्सटेंशन लगा दिया है यहाँ, इसीलिए यहाँ पर ही ये शॉर्टकट इमेज आ जाती है। कोई भी आप जो भी आप चाहते हैं कि आपको सेव कर लेना चाहिए तो ये लिंक वहाँ पे सेव हो जाती है, save link to Google Drive. इस तरह से जैसे हम क्लिक करते हैं तो वो ये लिंक हमारे Google Drive में जाके सेव हो जाएगी। या फिर जैसे हम कोई इमेजेस लेते हैं, जैसे इसके हमने इमेजेस ले, ले लिए और हम चाहते हैं कि ये सारे हम इमेजेस Google Drive में सेव कर लें, तो जो भी हम इमेज सेव करना चाहते हैं बाद में उसको स्टूडेंट को दिखाएंगे, क्लास में दिखाएंगे, तो उसे हम उस पर राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे हम देखेंगे कि save to save image to Google Drive. इस तरह से ये जो इमेज है वो डायरेक्टली Google Drive में सेव हो जाएगी। इसके लिए आपको ये सेव करने के लिए आपने इस गूगल क्रोम में साइन इन का किया हुआ होना ज़रूरी होता है। जैसे हम करते हैं तो ये साइन इन ये यहाँ पे सेव होना शुरू हो जाएगा। इस तरह से गूगल में जो भी हम सर्च करते हैं उसके ऊपर राइट क्लिक करके हम सीधे उसको यहाँ से Google Drive में सेव कर सकते हैं। इस फैसिलिटी को पाने के लिए हमें Google Drive का एक्सटेंशन गूगल क्रोम में लेना ज़रूरी होता है। तो इसको कैसे लिया जाए, आइए आपको दिखाता हूँ। हमें सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद हम सीधा इस सेटिंग में नीचे आएंगे जहाँ पे एक्सटेंशन लिखा है। एक्सटेंशन पे क्लिक करने के बाद हमें extension की जो तीन लाइनें हैं, वहाँ पे क्लिक करके हमें सीधे नीचे आकर वेब क्रोम ब्राउज़र स्टोर पे जाना है। इस स्टोर में ये जो स्टोर है, इसमें सारी जो फैसिलिटीज़ है वो अवेलेबल है, सारे extension यहाँ पे अवेलेबल है। आपको चाहिए कि आप पहले साइन इन कर लें। साइन इन करने के लिए आपको गूगल अकाउंट से यहाँ पे साइन इन करना होगा, तब जाकर आप क्रोम के जो सारे extension है उसका इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने अपने गूगल अकाउंट से यहाँ पे साइन इन कर लिया है। मुझे यहाँ ढूंढना होगा Google drive extension, drive extension. तो इसके सर्च रिजल्ट आ गए हैं। सेव टू Google Drive वाला आपको यहाँ पर ऐड टू क्रोम करना है, जैसे कि यहाँ पे नीचे लिखा है, क्योंकि ये मैंने पहले से ऐड किया हुआ है इसलिए यहाँ पे ऐड टू क्रोम नहीं आ रहा है, रेट इट आ रहा है, तो रेटिंग के लिए आ रहा है। तो जैसे आप इसको ऐड टू क्रोम कर जाएंगे, एक आपको सूचना आएगी, इससे आपको ऐड extension करना है। इस तरह से करने के बाद आपको ये आइकॉन आपके क्रोम में यहाँ दिखने लग जाएगा। ये हमने सर्च किया और जैसे ही हम जो भी हमें जानकारी सेव करनी है वो यहाँ से हम सीधे save, save link to Google Drive में भेज सकते हैं, या फिर हम इमेज पे क्लिक करके इमेज को सीधा हम सेव कर सकते हैं। इमेज सेव करते समय वहाँ पे दो चॉइस आएंगे, save link to Google Drive और save image to Google Drive. तो हम जैसे क्लिक करते हैं, अब मैंने साइन इन किया हुआ है तो देखिए यहाँ पे ये प्रोसेस शुरू हो गई है और यहाँ पर सेव हो गई है Google Drive में। इस तरह से हमें अगर हम extension लेते हैं तो हम सीधे गूगल सर्च में से ही Google Drive में वो वेबसाइट या लिंक या फिर इमेज वहाँ पे सेव कर सकते हैं।